Sabarmati Online Classes में आप सभी लोगों का स्वागत है। तो चैप्टर वन ठोस अवस्था में हम लोग देखेंगे आज ठोसों के विद्युतीय गुण क्या होते हैं। तो इसमें पहला बात करते हैं चालक की। चालक क्या होते हैं? तो चालकों यानी धातुओं में संयोजकता बैंड जो होती है आंशिक रूप से भरा हुआ होता है, यानी इसमें जो हमारा संयोजकता बैंड होता है ये आंशिक रूप से भरा हुआ होता है, आधा भरा हुआ होता है। चालकता बैंड के साथ अतिव्यापन करता है। तो ये जो संयोजक बैंड होता है ये चालन बैंड के साथ क्या करता है? अतिव्यापन करता है, जिससे विद्युत आसानी से प्रवाहित हो सके। यानी कि संयोजकता बैंड चालक के किसे कहते हैं? तो चालक में होता क्या है? संयोजक बैंड जो होता है ये आधा भरा हुआ होता है और संयोजक बैंड चालन बैंड के साथ अतिव्यापन करता है, जिससे कि विद्युत धारा आसानी से प्रवाहित की जा सके। तो इन धातुओं को हम लोग क्या कहते हैं? चालक कहते हैं। और चालक में जो ईजी का मान होता है जीरो होता है। ईजी का मान क्या है? ईजी का क्या मतलब होता है? ऊर्जा अंतराल जो होता है। तो चालकों में ऊर्जा अंतराल का मान कितना होता है? जीरो होता है। संयोजक बैंड को हम लोग बोलते हैं उच्चतम ऊर्जा स्तर और चालन बैंड को क्या बोलते हैं? निम्नतम ऊर्जा स्तर बोलते हैं। सेकंड है हमारा अचालक, जिसे हम लोग क्या कहते हैं? विद्युत रोधी। अचालक में विद्युत का प्रवाह नहीं होता है। तो अचालकों में ऊर्जा अंतराल इतना अधिक होता है, ऊर्जा अंतराल ये अचालकों में इतना ज़्यादा हो जाता है कि इलेक्ट्रॉन इसे पार नहीं कर सकते। अगर इलेक्ट्रॉन पार नहीं करेंगे तो विद्युत धारा नहीं बहेगी, क्योंकि इलेक्ट्रॉन अगर इधर जा रहा है तो इलेक्ट्रॉन के विपरीत दिशा में ही विद्युत धारा का प्रवाह होता है। तो इलेक्ट्रॉन नहीं चलेंगे तो विद्युत धारा भी नहीं जाएगी। चालकता नहीं दर्शाते हैं, यानी अचालक पदार्थ जो होते हैं ये हमारे चालकता को नहीं दर्शाते हैं। जैसे देखा जाए ये है संयोजक बैंड, ये है चालन बैंड और इनके बीच में जो ऊर्जा अंतराल होता है वो छः इलेक्ट्रॉन वोल्ट का होता है। कितना होता है? छः इलेक्ट्रॉन वोल्ट होता है। अचालकों में ऊर्जा अंतराल जो होता है छः इलेक्ट्रॉन वोल्ट होता है और जो बीच का क्षेत्र होता है यानी संयोजक बैंड और चालन बैंड के बीच का जो क्षेत्र होता है इसे निषिद्ध बैंड कहते हैं, यानी फॉरबिडन बैंड, निषिद्ध बैंड कहते हैं। बात करते हैं अर्धचालक क्या होते हैं। तो अर्धचालकों में ऊर्जा अंतराल जो है कम होता है। इनमें जो ऊर्जा अंतराल होता है अर्धचालकों में वो कम होता है, होता है लेकिन कम होता है, जिस कारण कुछ इलेक्ट्रॉन संयोजक बैंड से चालन बैंड में चले जाते हैं। कुछ इलेक्ट्रॉन क्या होते हैं? संयोजक बैंड से चालन बैंड में चले जाते हैं।
जो कुछ इलेक्ट्रॉन होते हैं संयोजक बैंड से चालन बैंड में चले जाते हैं। ताप बढ़ाने पर अर्धचालकों की विद्युत चालकता क्या होती है? बढ़ जाती है। ये एक नंबर में कभी-कभी पूछा जाता है कि ताप बढ़ाने पर अर्धचालकों की चालकता पर क्या प्रभाव पड़ेगा, तो वो क्या होती है? बढ़ जाती है। अगर तापमान बढ़ा दिया जाए तो जो अर्धचालक है उसकी चालकता बढ़ जाएगी, विद्युत धारा ज़्यादा प्रवाहित होगी। और इनके लिए जो ऊर्जा अंतराल होता है वो लगभग एक इलेक्ट्रॉन वोल्ट के बराबर होता है। तो अर्धचालकों में ऊर्जा अंतराल कितना होता है? वन इलेक्ट्रॉन वोल्ट होता है। चालन बैंड और संयोजक बैंड के बीच का जो क्षेत्र होता है इसे बोलते हैं निषिद्ध बैंड यानी फॉरबिडन बैंड। आगे बात करते हैं अर्धचालकों के प्रकार के। तो जो हमारे अर्धचालक होते हैं यानी जिसमें चालक और अचालक दोनों के गुण रहते हैं, विशेष परिस्थितियों में विद्युत धारा प्रवाहित होती है। तो ऐसे अर्धचालक कितने प्रकार के होते हैं? तो ये अर्धचालक जो हमारे होते हैं दो प्रकार के होते हैं। इसे हम लोग चार्ट के जरिए समझते हैं कि जो अर्धचालक होते हैं ये हमारे दो प्रकार के होते हैं। एक होता है शुद्ध अर्धचालक और दूसरा होता है अशुद्ध अर्धचालक। शुद्ध अर्धचालक के दो भाग होते हैं, जर्मेनियम और सिलिकॉन, यानी इनकी संयोजकता कितनी होती है? चार होती है। और जो अशुद्ध अर्धचालक होते हैं ये दो प्रकार के होते हैं। पहला होता है पी प्रकार के अर्धचालक और दूसरा होता है एन प्रकार के अर्धचालक। तो हम लोग यहाँ पर देखेंगे अर्धचालकों के प्रकार में अशुद्ध अर्धचालक के पी प्रकार और एन प्रकार को देखेंगे। तो चलिए आगे देखते हैं। बात करते हैं पी प्रकार का अर्धचालक क्या होता है। तो जब शुद्ध अर्धचालक में, शुद्ध अर्धचालक का क्या मतलब है, या तो जर्मेनियम या फिर सिलिकॉन में। तो जब शुद्ध अर्धचालक में त्रिय संयोजकता वाला तत्व मिला दिया जाए, शुद्ध अर्धचालक का मतलब जिसकी संयोजकता चार हो, किसी ऐसे तत्व जिसकी संयोजकता चार हो उसमें कोई ऐसा तत्व मिला दिया जाए जिसकी संयोजकता कितनी हो, तीन हो, तो इस प्रकार का जो अर्धचालक प्राप्त होगा उसे बोलेंगे हम लोग त्रिसंयोजी अर्धचालक। जैसे हम लोग पेपर पे समझते हैं कि जी हमारे पास कोई त्रिसंयोजी वाला इलेक्ट्रॉन है, यानी एक हमने यहाँ बना दिया, दूसरा यहाँ और तीसरा यहाँ बना दिया है, और फिर जो चार संयोजकता वाले इलेक्ट्रॉन है वो इसके चारों ओर हों। तो इसमें हम लोग चार बना देते हैं, एक दो तीन चार, एक दो तीन चार, एक दो तीन चार, और इसमें भी एक दो तीन चार। तो हम लोग देखते क्या हैं कि जो ये दो इलेक्ट्रॉन शेयर हो जाते हैं, इसके ये दो इलेक्ट्रॉन शेयर हो जाते हैं, इसके ये दो इलेक्ट्रॉन शेयर हो जाते हैं। इस चार के इस इलेक्ट्रॉन को शेयर करने के लिए इस प्लस तीन के पास कोई इलेक्ट्रॉन नहीं, यानी यहाँ पर एक होल रहता है, इसको हम लोग होल बोलते हैं, रिक्त स्थान, जहाँ पर कोई भी इलेक्ट्रॉन आने के लिए आ सकता है।
तो इसका फिगर यहाँ पर बना हुआ है। ये जो बीच में रखा गया है प्लस तीन, ये त्रिसंयोजी तत्व रखा गया है और इसके चारों ओर जो हैं ये चार संयोजकता वाले तत्व रखे गए हैं, यानी शुद्ध अर्धचालक रखे गए हैं। और इसमें हम लोग प्लस तीन वाले को रखते हैं। प्लस तीन वाले को हमने रेड कलर में दर्शाया है और जो प्लस चार वाले हैं इनको ब्लू कलर में दर्शाया गया है। और ये बीच में जो रिक्त प्राप्त होता है इसे क्या बोलते हैं? होल। और ये ग्राही परमाणु होता है, यानी इलेक्ट्रॉन को ये ग्रहण कर सकता है। आगे देखते हैं हमारा एन प्रकार का अर्धचालक क्या होता है। जब शुद्ध अर्धचालक में यानी वही में प्लस चार वाले में ही पाँच संयोजकता वाला तत्व मिला दिया जाए, कितनी? पाँच संयोजकता वाला तत्व मिला दिया जाए तो जो अर्धचालक प्राप्त होगा उसे बोलते हैं एन प्रकार का अर्धचालक। जैसे यहाँ दर्शाया गया है ये पाँच संयोजकता वाला है तो एक दो तीन चार पाँच हमने दर्शाए और इनके बगल में वही शुद्ध अर्धचालक रखे गए हैं जिनकी संयोजकता चार है। तो इनमें हमने क्या देखा कि एक इलेक्ट्रॉन जो है हमारा शेयर हो गया है, लेकिन लेकिन इस पांच संयोजकता वाले के पास एक इलेक्ट्रॉन बच गया है। पिछली बार एक इलेक्ट्रॉन की कमी आ गई थी, अब की एक इलेक्ट्रॉन की क्या है? अधिकता है। तो इसमें क्या प्राप्त होता है हमें? इलेक्ट्रॉन, यानी कि जो एन प्रकार अर्धचालक है इसमें अधिक में इलेक्ट्रॉन होता है और जो पी प्रकार का अर्धचालक है उसमें अधिक में क्या होता है? होल होता है। तो सिंपल वे में हम लोग ये कह सकते हैं कि जो एन प्रकार का अर्धचालक है इसमें प्लस के चार वाले संयोजकता में प्लस का पाँच वाला कोई तत्व मिला दिया जाए तो एन प्रकार का अर्धचालक बोलते हैं। और जो पी प्रकार का अर्धचालक है इसमें प्लस चार संयोजकता वाले में कोई प्लस तीन संयोजकता वाला तत्व मिला दिया जाता है तो इस प्रकार के हम लोग अर्धचालक को क्या बोलते हैं? पी प्रकार का अर्धचालक। आइए इस लेसन के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देख लेते हैं। पहला प्रश्न है, एक क्रिस्टलीय ठोस में होती है, यानी एक क्रिस्टलीय ठोस में क्या होता है? दीर्घ परासकोट की होती है कि लघु परासकोट की होती है या फिर अनिश्चित व्यवस्था होती है या इनमें से कोई नहीं। ये प्रश्न 2014 में आया था बोर्ड पेपर में। तो हम लोगों को पता है, हम लोग पढ़ चुके हैं कि जो क्रिस्टलीय ठोस होते हैं इनमें दीर्घ परासी व्यवस्था होती है। क्या होती है? दीर्घ परासी व्यवस्था होती है। तो हम लोगों का ये हो गया। सेकंड देखते हैं, प्लास्टिक है। प्लास्टिक क्या है? आयनिक ठोस है कि धात्विक ठोस है कि अक्रिस्टलीय ठोस है या फिर आणविक ठोस है? तो आयनिक जिसमें आयन हो, धात्विक जो धातुओं के गुण बताए, और आणविक जिसमें अणु हो, और अक्रिस्टलीय का क्या होता है? जिसे तोड़ने पर मूल संरचना प्राप्त न हो। तो प्लास्टिक जो होती है, प्लास्टिक को तोड़ने पर मूल संरचना वही प्रकार की नहीं प्राप्त होती है, ये चिटिक जाती है। तो इसे हम लोग बोलते हैं अक्रिस्टलीय ठोस। क्या बोलते हैं इसे?
अक्रिस्टली ठोस। तो जो हमारा प्लास्टिक होता है ये हमारा अक्रिस्टली होता है। नेक्स्ट देखते हैं, किस प्रकार के ठोस विद्युत के चालक होते हैं? विद्युत के चालक होते हैं, आघात वर्धनी होते हैं और तन होते हैं। तो जो ठोस होते हैं किस प्रकार वाले ठोस चालक, आघातवर्धनी और तन्यता का गुण दर्शाते हैं। तो हमें पता है कि ये सभी गुण धातुओं के हैं और जो धातुओं के गुण दर्शाएं उन्हें धात्विक ठोस बोलते हैं। तो इसका हमारा क्या आंसर हो जाएगा? धात्विक हो जाएगा। अगला देखते हैं, सोडियम क्लोराइड क्रिस्टल में, सोडियम क्लोराइड यानी NaCl क्रिस्टल में जो Na प्लस आयन होता है की समन्वय संख्या कितनी होती है? तो Na प्लस में इसके चारों ओर Cl माइनस जो छः लगे होते हैं, कितने लगे होते हैं? छः लगे होते हैं। तो N NaCl में Na प्लस के चारों ओर जो है छः Cl माइनस लगे होते हैं, इसलिए इनकी समन्वय संख्या कितनी हो जाएगी? इनकी समन्वय संख्या जो होती है छः होती है। कितनी होती है? छः होती है। ये फिगर बनाने पर समझ में आएगा। नेक्स्ट है, शॉटकी दोष में क्या पाया जाता है? तो शॉटकी दोष वे दर्शाते हैं जिसमें Na प्लस और Cl माइनस जो है समान मात्रा में होते हैं। तो NaCl जैसे प्लस और Cl माइनस यानी धनात्मक और ऋणायन जिसमें समान मात्रा में होते हैं वो हमारा शॉटकी दोष दर्शाता है। AgBr में भी Ag प्लस और Cl Br माइनस है और KBr में भी K प्लस और Br माइनस है, यानी इनमें सभी, ये सभी शॉटकी दोष दर्शाते हैं। सभी में एक धनायन और एक ऋणायन है। जब धनायन का आकार ऋणायन के आकार के बराबर होता है तो वे सभी हमारे शॉटकी दोष को दर्शाते हैं। तो इनमें क्या हो जाएगा? इनमें सभी। तो यहीं पर हमारा जो पहला चैप्टर ठोस अवस्था है ये समाप्त होता है। तो नेक्स्ट वीडियो में हम लोग देखेंगे विलयन chapter number two. Thank you.